Hi everyone, welcome to my YouTube channel Siksha Diksha. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी वीडियो। आज की जो मेरी वीडियो है उसमें बहुत सारे लोगों ने मुझसे डिमांड किया था कि मैम प्लीज़ NTPC के जो क्वेश्चन आए हुए हो उनसे रिलेटेड कोई वीडियो बना दीजिए। तो ये जो वीडियो है उसमें जो आपके NTPC के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं वही मैंने रखे हैं, कोई भी क्वेश्चन बाहर का नहीं है, सारे क्वेश्चन आपके NTPC एग्जाम्स में पूछे गए हैं। एंड ऐसी ही और भी वीडियोस आपके लिए मैं लाती रहूँगी जब तक कि आपके NTPC एग्जाम्स जो हैं स्टार्ट नहीं हो जाते। तो इस सेक्शन की वीडियोस भी आप लोगों को मिलती रहेंगी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। एंड इसके साथ साथ आप मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि भगवान बुद्ध ने अपना पहला धर्मोपदेश दिया था, कहाँ पे दिया था? सारनाथ में दिया था। और इस घटना को हम किस नाम से जानते हैं? धर्म चक्र प्रवर्तन, ठीक है, इसे बोला जाता है धर्म चक्र प्रवर्तन। जब बुद्ध जी ने अपना पहला उपदेश दिया था सारनाथ में तो इसको बोला जाता है धर्म चक्र प्रवर्तन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। हाँ, थोड़ी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता दूं। बुद्ध जी की जितनी भी घटनाएं हैं वो सारी की सारी पूर्णिमा के दिन हुई। और, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो जब मैं आपको बुद्ध जी से रिलेटेड बताऊंगी तो मैं आपको वो सारी चीज़ें भी बताऊंगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय आपका the Hague में। तो हेड ऑफिस जो है वो ज़रूर पूछे जाते हैं कि हेडक्वार्टर कहाँ है। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का जो आपका मुख्यालय है वो है the Hague में। ये इम्पोर्टेंट तो ऐसे है ही है क्योंकि आपका क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन अगर करंट अफेयर के लिहाज से देखें तो भी आपका थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर आपके जुलाई के करंट अफेयर पूछे जाते हैं, क्योंकि और जुलाई ना मैं बोलूँ जून जुलाई लगभग इम्पोर्टेंट ही रहता है क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय से जुड़ी हुई कुछ ना कुछ खबरें हमें मिलती रहती हैं। जैसे कि अभी एक न्यूज़ आई थी, अगर आपके जुलाई के करंट अफेयर आते हैं तो अभी हाल की ही न्यूज़ है कि कुलभूषण जाधव की जो फांसी है उस पर रोक लगाने का निर्देश दिया जो आपका अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है उसने। तो ये खबरें जो है लगातार इंपॉर्टेंट रहती ही रहती हैं। तो मुख्यालय बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर है? The Hague. Next question है, पंचमार्क सिक्के सर्वाधिक रूप से किस धातु के बने थे? पंचमार्क सिक्के यानी कि जिन पे ठप्पा मार के आकृति अंकित की जाती थी, यानी कि जिनको आहत सिक्के भी बोला जाता है, आहत सिक्के, ठीक है। तो ये जो पंचमार्क सिक्के थे ये कई धातुओं के बने होते थे और मोस्टली पूछा गया था कि मुख्यतः किस धातु के थे। तो मेनली जो सिक्के हम लोगों को सबसे ज़्यादा प्राप्त हुए हैं, जो खननकर्ताओं को सबसे ज़्यादा जो सिक्के आपके पंचमार्क कॉइन्स जो मिले हैं वो चांदी के मिले हैं, ठीक है। इसके अलावा आपका तांबा हो गया, कांसा हो गया, इन सारी धातुओं के भी मिले हैं, लेकिन सबसे अधिक मात्रा में जो मिले हैं वो चांदी के पंचमार्क कॉइन मिले हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
क्वेश्चन है, पूछा गया था राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? ये क्वेश्चन कई बार मैं अपनी वीडियोस में बता चुकी हूँ। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है उपराष्ट्रपति, ठीक है? राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? उपराष्ट्रपति। तो इसमें जो आपके उपराष्ट्रपति है वही क्या बोले जाएंगे? राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष भी। अब देखिए क्वेश्चन पूछा गया पुलकेशिन द्वितीय पराजित हुआ था। इससे पहले मैंने कई वीडियोस में क्वेश्चन बना लिखा था और वो क्वेश्चन कई बार आपके सीजीएल सीएचएसएल एग्जाम्स में भी पूछा गया। इसी बार के सी, जो आपका सीएचएस सीएचएसएल एग्जाम हुआ उसमें भी पूछा गया। तो क्वेश्चन ये था कि पुलकेशिन द्वितीय ने किसे पराजित किया था? तो उसका तो आंसर था आपका हर्षवर्धन। लेकिन यहाँ जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ये है कि पुलकेशिन द्वितीय किसके द्वारा पराजित हुआ था, यानी पुलकेशिन द्वितीय को किसने पराजित किया था? तो पराजित किया था नरसिंह वर्मन प्रथम ने, ठीक है, नरसिंह वर्मन प्रथम। ये जो आपका युद्ध हुआ था, वातापी का युद्ध हुआ था, जिसको कि आप बादामी बोला जाता है, ठीक है, तो वो वातापी का युद्ध था जो नरसिंह वर्मन प्रथम और पुलकेशिन द्वितीय के बीच में हुआ था, जिसमें नरसिंह वर्मन प्रथम जो थे उनकी विजय हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोबी का रेगिस्तान कहाँ है पूछा गया था। तो गोबी का जो रेगिस्तान है वो आपका मंगोलिया में पड़ता है, ठीक है, उसका क्षेत्र जो है वो मंगोलिया में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच समझौता कब हुआ था? तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच जो समझौता हुआ था वो हुआ था 1916 में, जिसको हम लखनऊ पैक्ट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। मैंने इसको लिख दिया है ताकि आपको याद रहे। 1916 में आपका कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच समझौता हुआ था, जिसको कि हम लखनऊ पैक्ट के नाम से भी जानते हैं। फिर क्वेश्चन आपसे पूछा गया था U N F triple C का पूरा नाम, यानी कि U N F C C C का पूरा नाम पूछा गया था, जो कि होता है यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन और ऑन क्लाइमेट चेंज, ठीक है, United Nation framework convention on climate change, ये है आपका U N F triple C C का पूरा नाम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 356 प्रदान करता है, क्या प्रदान करता है, कौन सा अधिकार देता है? तो ये राष्ट्रपति शासन के बारे में बताता है, यानी कि अगर कहीं भी जो है किसी भी राज्य में आपका राष्ट्रपति शासन जो है वो लागू किया जा सकता है अनुच्छेद 356 के अकॉर्डिंग, ठीक है, लेकिन उसकी कई शर्तें भी होती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव जीव में औसतन कितनी स्वाद कलिकाएं मौजूद होती हैं? तो मानव जीव जो होती है उसमें औसतन 2000 से 8000, लगभग 9000 भी होती हैं, कई जगह आपको 9000 भी लिखा मिल जाएगा, जो कि आपकी एक एडल्ट से थोड़ी ज़्यादा एज जब होती है, प्रौढ़ अवस्था जिसको हम बोलते हैं, उस अवस्था में लगभग 9000 जो कलिकाएं होती है, स्वाद कलिकाएं। लेकिन जो आपका यंग एज तक का है या एडल्ट तक का हम बोले वो 2000 से 8000 स्वाद कलिकाएं आपकी जो है जीभ में मौजूद होती हैं, ठीक है। क्या होता है इनका काम, जैसे समझ में आ ही रहा है, स्वाद कलिकाएं यानी कि ये हेल्प करती हैं टेस्ट में, कि हमको पता चलता है कि टेस्ट कैसा क्या है। वैसे तो आप जानते हैं जीभ में खट्टे के लिए आ, कोई और जगह और कड़वे के लिए कुछ और, ऐसा करके हमारी जीभ में आप जब पढ़ते हो छोटी क्लास में तो ही आपको पता रहता है, एक फिगर बना रहता है जिसमें पता चलता है कि यहाँ से हमें कड़वा फील होता है, यहाँ से हमें खट्टा, मीठा, नमकीन के लिए अलग अलग पॉइंट दिए जाते हैं। लेकिन इसके अलावा कुछ स्वाद कलिकाएँ होती हैं, छोटे छोटे रिसेप्टर्स होते हैं जो हमारी जीभ में होते हैं। और जैसे ही हमारी कुछ तबीयत खराब होती है, लाइक हमें फीवर होता है, तो आपने देखा होगा अगर फीवर होता है तो खाना पीना कम अच्छा लगता है, क्योंकि होता क्या है ये जो स्वाद कलिकाएँ होती हैं कुछ शिथिल पड़ जाती हैं, थोड़ी सी निष्क्रिय हो जाती हैं थोड़े टाइम के लिए, तो फिर हमें टेस्ट जो है वो कम अच्छा लगने लगता है। इसके साथ ही एज के साथ साथ ये जो स्वाद कलिकाएँ ये भी शिथिल होती जाती है, यानी कि एक आपने देखा है जब लोग काफ़ी एज के हो जाते हैं तो उन्हें जो मिल जाता है वो खा लेते हैं, वो टेस्ट वेस्ट उनके लिए बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है। हाँ, हम लोगों को लगता है कि नहीं ये खाएं वो खाएं, लेकिन जब काफ़ी जो लोग बुजुर्ग हो जाते हैं उनके लिए खाना मिल जाए that's it, test वगैरह काफ़ी मैटर नहीं करता है, क्योंकि उनको टेस्ट का उतना ज़्यादा वो भी नहीं मिल पाता है, क्योंकि जो उनके रिसेप्टर्स हो, होते हैं टेस्ट वाले वो लगभग शिथिल काफ़ी हद तक शिथिल हो जाते हैं, ठीक है। चलिए कुछ और देखते हैं। सन 1919 में रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि को क्यों लौटाया था, ठीक है। तो एक चीज़ तो इससे पता चलती है कि 1919 में रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि मिली थी। ये जॉर्ज पंचम ने इनको दी थी, यानी जॉर्ज फिफ्थ ने दी थी रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि। लौटाई क्यों थी? जलियांवाला बाग हत्याकांड हत्याकांड जो हुआ था उसके कारण इनका मन द्रवित हुआ और इन्होंने उपाधि लौटा दी, क्योंकि ब्रिटिश सरकार की तरफ से मिली थी तो उन्होंने उसको एक तरीके से ये विरोध था, शांति शांतिपूर्वक विरोध कि हम आपका ये दिया हुआ पुरस्कार या जो भी उपाधि आपने दी है इसको नहीं रख सकते, ठीक है। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ब्राजील स्थित अमेजन बेसिन के वन क्या कहलाते हैं? तो ब्राजील स्थित अमेजन बेसिन के वन कहलाते हैं आपके सेल्वास, ठीक है। तो आप जानते हैं अमेजन के जंगल जो सिर्फ ब्राजील में नहीं लेकिन काफी एरिया अमेजन के जंगलों का ब्राजील में सबसे ज्यादा एरिया जो है वो ब्राजील में लगता है। इसके अलावा बाकी आपके छोटा-छोटा मतलब जो देश है ब्राजील के आसपास उनमें ये जो एरिया है अमेजन के जो कुछ जंगल है वो वहाँ पे भी है। तो जो आपका बेसिकली जो रेन फॉरेस्ट है अमेजन का वो आपके सेलवास के वन बोले जाते हैं, ठीक है। सेलवास भी बोला जाता है उसको, और आपका रेन फॉरेस्ट तो है ही है वो अमेजन बेसिन के वन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हेली कॉमेट्स के बारे में पूछा गया था। हेलीज कॉमेट यानी कि हेली धूमकेतु जो है वो कब दिखाई पड़ेगा, ठीक है। तो पहले मैं थोड़ा सा आपको हेली धूमकेतु के बारे में बता देती हूँ कि ये जो पहले नाम इसके बाद नाम की बात कर ले कि हेली, तो हेली नाम रखा गया है, जिन्होंने इसके बारे में बताया है उनका नाम हेली करके था, तो इसी कारण ये जो धूमकेतु है यानी जो कॉमेट है इसका नाम हेलीज कॉमेट रखा गया है, ठीक है।
कब दिखाई पड़ेगा? पिछहत्तर वर्ष में एक बार दिखाई देता है। वैसे तो पिछहत्तर से छिहत्तर वर्ष बोला जाता है कि 75 टू 76 इयर्स में वो एक बार दिखाई देता है। यानी लोग बोलते हैं कि अगर जो भी मनुष्य है उसके जीवन काल में वो दो बार ये देख सकता है, ठीक है। एक बार शुरुआत में काफ़ी छोटे पे और एक बार काफ़ी लास्ट स्टेज में, ठीक है, वो देख सकता है। तो पूछा गया है कि जो नेक्स्ट है वो कब दिखाई पड़ेगा? तो अब जो दिखाई देगा हेलीज कॉमेट, वो दिखाई देगा 2061 में। पहले ये जो हेली का धूमकेतु है, यानी हेलीज जो कॉमेट है, इसको अशुभ मानते थे। ये जो कॉमेट है इसको आप अपनी नॉर्मल आइज से देख सकते हैं, यानी आपको कोई भी टेलीस्कोप वगैरह कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये सामने से जा रहा है तो हम इसको आराम से देख सकते हैं जाते हुए एक चमकीली एक तारे के तरीके, ठीक है। तो इस तरीके वो हमको दिखाई देता है। तो तो जो अब की बार का जो हेली का धूमकेतु दिखाई देगा वो दिखाई देगा 2061 में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, विश्व शेर दिवस कब मनाया जाता है? जो आपका वर्ल्ड लॉयन डे मनाया जाता है वो मनाया जाता है 10 अगस्त को, ठीक है, 10 अगस्त, अच्छे से याद रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे कौन थे? ये क्वेश्चन काफी पूछा जाता है, ठीक है। ये भी याद कर लीजिए कि राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, फिर आपको ये भी याद रखना है कि प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, ठीक है। तो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे आपके बदरुद्दीन तैयब, ठीक है, बदरुद्दीन तैयब, <coughs> सॉरी। तो ये थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय रेल संग्रहालय स्थित है आपकी न्यू दिल्ली में, ठीक है। राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। तो चलिए गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माउंट कंचनजंगा क्या है, ठीक है। पूछा गया था माउंट कंचनजंगा क्या है, तो कुछ आपके पास ऑप्शन थे, तो उसमें से जो आपका ऑप्शन राइट है वो है विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत, ठीक है। <clears throat> जो माउंट कंचनजंगा है वो विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत है, और पहला ऊंचा पर्वत सबसे ज्यादा तो आप जानते ही है माउंट एवरेस्ट है। उसके बाद जो सेकंड नंबर पे हमारा आता है के टू यानी कि गॉडविन ऑस्टिन, ठीक है। एंड थर्ड नंबर पे जो सबसे हाईएस्ट पीक है आपकी वो है माउंट कंचनजंगा, <clears throat> ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जुलाई 1905 में बंगाल विभाजन का आदेश किसने दिया था, ठीक है। तो बंगाल विभाजन का आदेश जुलाई 1905 में दिया था वॉरेन हेस्टिंग्स ने। तो वॉरेन हेस्टिंग्स ने जुलाई 1905 में बंगाल विभाजन का आदेश दिया था, ठीक है। तो आज के हमारे क्वेश्चन यहाँ पे हो गए, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। कैसी लगी है आपको आज की वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और सबके साथ शेयर कर दीजिएगा, तो ज़रूर बताइएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, पढ़ते रहिए siksha diksha के साथ।